Hello guys, welcome back to PC Wale YouTube channel. And आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं top 5 graphics card की जो तुम लोगों को बाय करने चाहिए अभी के मार्केट में, अभी की प्राइसिंग के हिसाब से। um, हो सकता है तुम एक PC Build करने का सोच रहे हो, तब तो तुम्हें इस top 5 वीडियो को जो है वो देखना चाहिए, बिकॉज तब तुम्हें एक आइडिया लग जाएगा कि तुम्हें कौन सा ग्राफिक कार्ड अपने पीसी के लिए बाय करना है। लेकिन हो सकता है तुम्हारे पास एक ऑलरेडी एग्जिस्टिंग पीसी हो जिसके अंदर तुम्हें ग्राफिक कार्ड अपग्रेड करना हो, तो अभी जो प्राइसिंग चल रही है अगर तुम अपग्रेड करने का सोच रहे हो तो जो graphics card मैं बताने वाला हूँ वो क्या आपके CPU के साथ बॉटलनेक करेगा, कौन सा तुम्हें लेना चाहिए, कौन सा बेटर वैल्यू होगा, तो वो तुम्हें एक आइडिया लग जाएगा। तो इस वीडियो को जो है वो एंड तक जरूर देखना। बाकी अगेन यूजुअल स्टफ, तुम सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हो, Facebook Instagram पे फॉलो कर सकते हो, Twitter, Facebook के ग्रुप का जो है वो लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। वहां पे अगर तुम कुछ सेल करना चाहते हो अपने पीसी कंपोनेंट्स या फिर जो लोग सेल कर रहे हैं उनसे कुछ बाय करना चाहते हो, सेकंड हैंड GPU CPU जो भी है, तो तुम्हारे वहां पे जो है वो काम आ सकता है, तो ज्वाइन करना ना भूले। बाकी डिस्क्रिप्शन में amazon का भी लिंक है, वहां से अगर तुम नए कंपोनेंट्स खरीदना चाहते हो, कुछ भी खरीदना चाहते हो amazon से, डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा ताकि तुम चैनल को सपोर्ट कर पाओ। नाउ बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं फर्स्ट GPU से जो कि हमारी लिस्ट में है, जो कि है आर एक्स 570 और आर एक्स 6500। नाउ ना एक कैटेगरी के अंदर मैंने दो GPU बता दिए, 570 और 6500। अब दोनों के अपने यूज केसेस हैं और you know दोनों में कुछ कमियां एंड कुछ you know positive चीज़ें हैं जो कि तुम्हें ध्यान रखनी चाहिए। सबसे पहली चीज़ 6500 की बात करते हैं। तो 6500 के अंदर देखो कमियां हम सभी जानते हैं, मैंने डेडिकेटेड वीडियो बनाई है, मैं यहाँ पे आई बटन जहाँ पे भी होता है मैं वहाँ पे तुम्हें उसका लिंक दे दूंगा, तुम उसके बारे में डिटेल में उसमें जान सकते हो। लेकिन उसके फ़ायदे ये हैं कि पहली बात तो लेटेस्ट कार्ड है और कई लोगों को लेटेस्ट कार्ड चाहिए, और आर एक्स 570 क्योंकि काफ़ी पुराना कार्ड है तो वो नया जल्दी से अवेलेबल तुम लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। 6500 XT easily तुम्हें देखने को मिल जाएगा आराम से कई जगहों में। ना दूसरी चीज़ ये है कि भैया 6500 XT का एटलीस्ट आज जब मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ एक एट जी बी वाला वर्जन जो है वो सेफायर ने निकाला है। अब बाकी ब्रांड्स निकाल लेंगे, इसके बेंचमार्क्स क्या होंगे। देखो जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ तभी एक आठ जी बी वाला वर्जन निकला है, तो बेंचमार्क्स इसके अभी आउट नहीं है, लेकिन वो आठ जी बी वी RAM क्या इस कार्ड को हेल्प करेगी, जो इसकी कमियां हैं उनका एनकोडर वेनकोडर का तो देखो तुम्हें इतना कुछ वो है होगा नहीं, बट हाँ एटलीस्ट परफॉर्मेंस में तुम्हें एटलीस्ट कुछ बेनिफिट्स देखने को मिल जाए, तो कुछ लोगों के लिए ये सर्व कर सकता है, है ना। अगर परफॉर्मेंस अच्छी मिल जाती है तो हो सकता है कुछ लोगों को ये सर्व कर दे, तो वो चीज़ एक बार देख लेना इसके आठ जी बी वाले वर्जन के क्या बेंचमार्क्स हैं, कितना अच्छा परफॉर्म करता है, और अगर तुम्हें अच्छी प्राइस में मिलता है तो यू कैन कंसिडर. वरना यहाँ पे मैंने जो दूसरा कार्ड रखा है आर एक्स 570, वो तुम्हें नया तो वैसे नहीं मिलेगा, मिल जाता है अच्छी प्राइस में मिल जाता है तो बहुत अच्छी चीज़ है, बिकॉज ये जो कार्ड है ये 1650 नॉन सुपर 1650 से बेटर परफॉर्म करता है, 1050 Ti से अच्छा परफॉर्म करता है, इवन कई सिनेरियोज में तुम्हारा 6400 जो आर एक्स 6400 आया है उससे भी बेटर परफॉर्म करता है। तो ये एक काइंड ऑफ एक अच्छा कार्ड है। जनरली ये तुम्हें सेकंड हैंड ही देखने को मिलेगा, तो इसलिए मैंने यहाँ पे 6500 को भी मतलब इंक्लूड करा, क्योंकि यार और कोई ऑप्शन ही नहीं है। अनफॉर्चुनेटली मुझे 6500 यहाँ पे इंक्लूड करना पड़ रहा है बिकॉज ऑप्शन ही नहीं है। 1630 ऑप्शन है, 1630 की मैं तुम्हें बता चुका हूँ एनवीडिया के 1630 के बारे में कि क्या सीन चल रहा है, तो you know बहुत ज़्यादा एक डिफिकल्ट हो जाता है कि एक GPU यहाँ पे इंक्लूड करना। आर एक्स 570 मैं रिकमेंड सबको करना चाहता हूँ, बट 570 इतना रेडिली अवेलेबल है नहीं, और आर एक्स 570 को इंक्लूड करके मैं ऐसा नहीं करना चाहता कि एक ऐसा कार्ड मैं इंक्लूड कर लूँ जो कि लोग बाय ना कर पाए, तो इसलिए मैंने दोनों यहाँ पे रखे हैं। नाउ CPU इनके साथ तुम इनको पेयर कर सकते हो, तो तुम इनको आराम से पेयर कर सकते हो। लाइक तुम्हारा कोई APU है twenty two hundred G, twenty four hundred G, thirty two hundred G, कोई तुम पे I three eighty one hundred, ninety one hundred, कोई भी basic ninth generation, eighth generation, I three, I five, पुराने कोई भी CPU पड़े हुए हैं, यू कैन इजीली पेयर, कोई बॉटलनेक तुम्हें देखने को नहीं मिलेगा। सिक्सटी फाइव हंड्रेड अगर तुम एक नया PC Build कर रहे हो, उसके अंदर अगर PCI Gen 4 का तुम्हारे पास है, कुछ कहीं से सपोर्ट मिल रहा है, तो देन तुम्हारे लिए बेनिफिशियल है। नाउ सेकंड GPU जो मैं रिकमेंड करने वाला हूँ वो है 1650 सुपर। नाउ मैं ये क्यों रिकमेंड कर रहा हूँ, देखो अगर आपको अच्छी प्राइस में 1650 सुपर मिल जाता है तो बहुत अच्छा एक मैं बोलूँगा कार्ड है, एनकोडर की तुम्हें कोई इशू नहीं आने वाला, परफॉर्मेंस उसकी डिसेंट है। फाइनली एनवीडिया का अकेला ऐसा कार्ड जो आर एक्स फाइव सेवेंटी से थोड़ा पावरफुल है, तो वो एक अच्छा कार्ड है। टेन एट्टी पी हाई सेटिंग्स में तुम आराम से इसके अंदर खेल सकते हो, तुम्हें कोई इशू इसके अंदर नहीं आने वाला। डिपेंड करता है तुम्हें किस प्राइस के आसपास ये देखने को मिलता है। मैं मैं एक ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं जिसके अंदर मैंने बताया हुआ है कि तुम्हें कौन से graphics card को कितनी प्राइस में लेना चाहिए, चाहे वो फर्स्ट हैंड ले रहे हो चाहे तुम सेकंड हैंड ले रहे हो। एंड ये जो वीडियो है ये तुम आई बटन में मैं लिंक दे दूंगा, तुम वहां पे देख सकते हो। मैं जो भी graphics card इस वीडियो में बता रहा हूँ, um, उनकी तुम्हें किस प्राइस में लेना है, क्या लेना है, वो तुम उस वीडियो में जान सकते हो। नाउ 1650 सुपर इसको पेयर करने के लिए देखो मैं जनरली अगेन जो कैटेगरी के CPU मैंने तुम्हें बताए, um, आर एक्स फाइव सेवेंटी और सिक्सटी फाइव हंड्रेड के लिए सेम इसके अंदर भी फॉलो होते हैं। Thirty two hundred G, thirty four hundred G, I threes, I five, even I five के साथ तो मुझे नहीं लगता तुम इसको पेयर करोगे, बट आई थ्रीज वगैरह जो भी तुम्हारे बेसिक हो गए आराम से पेयर कर सकते हो, कोई तुम्हें बॉटलनेक देखने को नहीं मिलने वाला। एट्थ जेन, नाइन्थ जेन या टेंथ जनरेशन, इलेवेंथ जनरेशन तुम्हारे पास ओल्ड से ओल्ड हो, तुम आराम से इसके साथ पेयर कर सकते हो। Now third GPU, third GPU भी हमारा जो है वो अगेन एनवीडिया की तरफ से आ रहा है, जो कि है G T X sixteen sixty super या सिक्सटीन सिक्सटी टी आई। नाउ ये जो दोनों कार्ड है इनके बीच में इतना कुछ बड़ा मैं बोलूंगा परफॉर्मेंस डिफरेंस है नहीं। मेरे को यहाँ पे जो इंक्लूड करना था कार्ड वो करना था थर्टी फिफ्टी, बट थर्टी फिफ्टी जो है वो तुम जानते हो कि तीस हजार, अट्ठाईस हजार, पच्चीस हजार ऐसे बिक रहा है, और उस प्राइस में थर्टी फिफ्टी बिल्कुल बिल्कुल भी वर्थ इट नहीं है। एंड थर्टी फिफ्टी की जो परफॉर्मेंस है वो ऑलमोस्ट सिक्सटीन फिफ्टी सुपर और सिक्सटीन फिफ्टी टी आई जैसी तुम्हें मैच होती हुई दिख जाएगी। तो इसलिए मैंने ये पुरानी जनरेशन के 16 सीरीज के कार्ड जो है वो रिकमेंड करे इंस्टेड ऑफ 3050, बिकॉज 3050 नया है, ओवर प्राइस बिक रहा है, और ऐसा भी नहीं है कि यार तुम 3050 के अंदर, हाँ रे ट्रेसिंग है, बट यार तुम 3050 में तो रे ट्रेसिंग बिल्कुल भी नहीं करने वाले, तो वही सीन है। इसलिए मैंने पुरानी जनरेशन के कार्ड रिकमेंड करे बिकॉज तुम्हें कंपेरेटिवली सस्ते देखने को मिल जाएंगे, सिमिलर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी। नाउ CPUs इनके साथ तुम कौन से पेयर कर सकते हो, तो देखो, um, 1660 Ti, 1660 सुपर ये वो graphics card है। अगर तुम कोई APU बिल्डर हो तो APU बिल्डर 1660 Ti से ऊपर का ग्राफिक कार्ड भाई अपने APU के साथ ना लगाए, आपको बॉटलनेक देखने को मिल सकता है, प्लीज उससे ऊपर मत लगाना। और वरना तुम जो है वो बेसिक आई थ्रीज हो गई, तुम्हारा ट्वेल्व वन हंड्रेड हो गया, आई थ्री ट्वेल्व हंड्रेड अगर तुम एक लेटेस्ट जन का PC Build कर रहे हो, आई थ्री इलेवंथ जनरेशन का हो गया, मे बी आई फाइव हो तुम्हारे पास इलेवन फोर हंड्रेड या कुछ उस टाइप का, आराम से तुम उनके साथ पेयर कर सकते हो। ये सिक्सटीन सीरीज के कार्ड तुम्हें कोई इशू नहीं आने वाला। Moving on to the next GPU जो कि हमारा चौथा graphics card है वो है AMD की तरफ से। AMD की तरफ से आने वाला आर एक्स सिक्सटी सिक्स हंड्रेड जो कि तुम्हें छब्बीस हज़ार सत्ताईस हज़ार इस टाइप के प्राइस के अंदर देखने को मिल जाएगा। अगेन इस graphics card के बारे में मैं दसियों वीडियो के अंदर बता चुका हूँ, तुम लोग अच्छे से जानते हो कि थर्टी सिक्सटी से um, काफ़ी क्लोज परफॉर्म करता है, तुम्हें थर्टी सिक्सटी वाली परफॉर्मेंस दे देगा। टू के gaming कर सकते हो तुम कई सारे टाइटल्स के अंदर, फोर्टीन फोर्टी पी gaming कर सकते हो या फिर टेन एट्टी पी एकदम अल्ट्रा मैक्स सेटिंग्स पे तुम आराम से gaming कर सकते हो, हाई रिफ्रेश रेट, मजा आ जाएगा तुम्हें। इवन अब ये graphics card को ज़्यादा ही अट्रैक्टिव बन चुका है और अट्रैक्टिव इसलिए बन चुका है बिकॉज AMD जो है उसके साथ दो गेम्स का बंडल दे रहा है फ्री में, तो तुम्हें जो है वो अराउंड कितने का, आई थिंक तीन, तीन, साढ़े तीन, ये चार हज़ार तो मिनिमम तो मान के चल सकते हो कि तुम्हें चार हज़ार तक के गेम तो फ्री ही मिल रहे हैं इसके साथ। तो ये एक काफ़ी अच्छी चीज़ है। अगर तुम सिक्सटी सिक्स हंड्रेड से ऊपर के लेवल का graphics card लेते हो तो तुम्हें तीन गेम मिलेंगे, तब तो वहाँ पे तुम्हारे चार पाँच हज़ार रुपये बच रहे हैं, बट सिक्सटी सिक्स हंड्रेड के साथ दो गेम फ्री है। तो अगेन टू के लेवल की gaming कर सकते हो, टेन एट्टी पी अल्ट्रा लेवल पे gaming कर सकते हो। CPU स्पेयर करने के लिए I three twelve one hundred, I five twelve four hundred F, eleventh gen का कोई आई फाइव पड़ा हुआ है तुम्हारे पास, राइजन फाइव तुम पे पड़े हुए हैं, तुम उनको पेयर कर सकते हो। Fifty six hundred, fifty six hundred X, कोई इशू नहीं आने वाला, मजे आ जाएंगे। तो ये हो गया हमारा चौथा GPU. नाउ इससे पहले कि हम पांचवें GPU पे मूव ऑन करें, अपने पास जो है वो एक ऑनरेबल मेंशन है और वो है बजट में जिनको VFX and content creation and production and कुछ इस टाइप का काम है, gaming का इतना कुछ वर्क नहीं है, तो मैं उनको रिकमेंड करूंगा thirty sixty twelve gigabyte, because twelve gigabyte V RAM तुमको जो है वो थोड़ा तुम्हें एडिशनल कुछ ऐसे वर्कलोड होते हैं जहाँ पे वो तुम्हें ट्वेल्व गीगाबाइट जो वी RAM है वो काम आती हुई दिखेगी। कई ब्लेंडर हो सकता है तुम्हारा या कोई और ऐसा प्रोडक्शन एप्लीकेशन वी एफ एक्स या तुम कुछ और करते हो जहाँ पे वो V RAM extra V RAM जो है तुम्हारे काम आएगी। तो अगर तुम उस कैटेगरी में बिलोंग करते हो, तुम गेमर्स की मतलब तुम्हारा gaming की उतनी नीड नहीं है, तुम्हें gaming बस कभी कभार ऐसे टाइम पास के लिए कर लिया, मेन तुम्हारा प्रोडक्शन एंड कंटेंट क्रिएशन जो है वो वर्क है। और कंटेंट क्रिएशन से मेरा मतलब यूट्यूब की वीडियो एडिट करना बिल्कुल भी नहीं है, बिकॉज वो तुम पीछे वाले जो भी जितने GPUs होता है उनके साथ आराम से कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। बट तुम समझ गए तुम किस कैटेगरी के अंदर फॉल करते हो, तो बेसिकली उनके लिए थर्टी सिक्सटी ट्वेल्व गीगाबाइट एक ऑनरेबल मेंशन मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, लेना चाहो अच्छी प्राइस में मिलता है, ले सकते हो। लास्ट GPU जो मैं रिकमेंड कर रहा हूँ वो भी अगेन AMD का ही है, वो है सिक्सटी सेवन हंड्रेड या सिक्सटी सेवन फिफ्टी एक्स टी जो उसका रिफ्रेश आया है, तो तुम उसके अंदर जो है वो एक इन्वेस्ट कर सकते हो। इससे ऊपर के लेवल का graphics card देखो रिकमेंड ना करने का रीजन सबसे सिंपल ये है कि फोर्टी सीरीज आ रही है, सेवन, सेवन थाउजेंड सीरीज आ रही है फ्रॉम AMD। अगर तुम इससे ज़्यादा मनी रखते हो अपनी पॉकेट्स में तो मैं रिकमेंड करूंगा कि नई जनरेशन का वेट करो। बट, बट अगर तुमको अभी एक अच्छा खासा PC Build करना है और अगले साल तक वेट नहीं करना, बिकॉज ये सेवेंटी सीरीज के जो कार्ड होंगे इनका जो अपडेटेड वर्जन है वो अगले साल आएगा, तो तुम्हारे लिए sixty seven hundred, sixty seven fifty X T, specially sixty seven fifty X T एक अच्छा कार्ड हो सकता है। तीन गेम का तुम्हें बंडल देखने को मिलेगा साथ में, तीन चार हज़ार रुपये तुम्हारे वहीं पे बच रहे हैं, प्लस थर्टी सेवेंटी और थर्टी सेवेंटी टी आई के लेवल की तुम्हें परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी, डिपेंडिंग ऑन कि कौन सा कार्ड चूज करो, सिक्सटी सेवन हंड्रेड या sixty seven fifty X T. A M D का F S R, R S R जो भी फीचर्स है तुम्हें उनको देखने को मिल जाएगा। अभी सुनने में आ रहा है कि AMD जो है वो एनवीडिया की तरह वो जो वॉइस से नॉइज रिडक्शन वाला सॉफ्टवेयर है वो भी लेके आ रहा है, तो तुम्हें वो सारे फीचर्स जो है वो देखने को मिल जाएंगे। तुम्हें एडिशनल थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर नहीं डालना, सारा का सारा AMD के ड्राइवर्स के अंदर ही बेक्ड इन होगा। प्लस थर्टी सेवेंटी वाली परफॉर्मेंस थर्टी सेवेंटी से चीप में तुम्हें देखने को मिल रही है, तो वो एक बेनिफिशियल चीज़ है। एंड जिसके भी दिमाग में है कि एएमडी के ड्राइवर बग्गी हैं वग्गी हैं, तो भैया ये मैं तीसरी वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ थर्ड टाइम, और वो इसलिए कर रहा हूँ बिकॉज एनवीडिया का जो सॉफ्टवेयर है वो मेरे माइक को बार बार ड्रॉप कर रहा है। तो अगर तुम्हें लगता है कि एएमडी के ड्राइवर बगी हैं तो नहीं भैया, बग सब में होते हैं, ऐसा कुछ नहीं है और तुम्हें कोई इशू नहीं आने वाला। एक दो गेम्स के अंदर इशू आ जाता है तो उसका मतलब ये नहीं है कि कंपनी खराब है उसका graphics card ही नहीं लेना। By the way video is not sponsored by AMD, अगर एएमडी स्पॉन्सर करेगा तो मजा आ जाएगा, बट स्पॉन्सर नहीं किया है। एंड ये जो graphics card है sixty seven, sixty seven fifty X जो मैंने बताई, इनको तुम अगेन इसके लिए मुझे बताने की जरूरत नहीं है तुम्हें कौन सा CPU चाहिए। तुम्हारे पास एक आई सेवन राइजन सेवन या एक राइजन फाइव हाई एंड वाला फिफ्टी सिक्स हंड्रेड एक्स या आई फाइव ट्वेल्व सिक्स हंड्रेड के या कुछ हाई एंड CPU ही होगा, तुम उसी के साथ पेयर करोगे, है ना। अगर तुम कोई ज़्यादा ही लो एंड CPU लगा देते हो इसके साथ लाइक आई थ्री, तो डेफिनेटली तुम्हें कुछ कुछ हद तक बॉटल नेक देखने को मिलेगा, अनलेस तुम हाई रेजोल्यूशन पे खेल रहे हो तो तुम्हें थोड़ा बॉटल नेक कम होता हुआ दिख जाएगा। बट स्टिल मुझे पता है कि अगर तुम इतना स्पेंड कर रहे हो GPU में तो CPU तुम्हारी उतनी बड़ी कंसिडरेशन नहीं होगी। एटलीस्ट तुम पे एक फाइव सीरीज का CPU होगा, राइजन फाइव या I five, and that's more than enough. तो उम्मीद है तुमको GPU की वीडियो पसंद आएगी, तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद, बाय, टेक केयर गाइस।